Welcome to my YouTube channel. मैं सुनीता गोयल कुक विद लव में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको mango custard ice cream बनाना बताऊंगी। ये बड़ों को क्या बच्चों को सभी को बहुत पसंद आती है और बहुत ही इजी तरीके से बन जाती है घर में पड़े सामान से ही। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ हमने दूध लिया है, एक गिलास दूध ले लिया है। फुल क्रीम दूध लेना है हमें और इसको हमने लो फ्लेम पर बॉईल होने के लिए रख दिया है। वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करेंगे, स्टेप बाय स्टेप मैं सारी चीज़ों को आपको बताऊंगी। जो दूध बॉईल होने लगा है और हम इसको आजू बाजू इसकी जो मलाई है इसको छुटाते हुए हम इसको बॉईल होने देते हैं। चार चम्मच भर के इसमें हमने चीनी डाल देनी है। अगर आप मीठा जाना ज़्यादा खाना पसंद करें तो चीनी की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो जब तक दूध बॉईल हो रहा है तब तक हम अपना कस्टर्ड घोल लेते हैं। ये कस्टर्ड भी होममेड है, मैंने घर में ही बनाया है। इसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। तो एक से डेढ़ चम्मच हमने कस्टर्ड पाउडर ले लेना है। रूम टेम्परेचर का हमने दूध लिया है और इसमें हमने कस्टर्ड को घोल लेना है अच्छे से। कस्टर्ड में किसी भी तरह से कोई भी लम्स नहीं होना चाहिए। अच्छी तरह से इसको हम मिक्स करते हुए अच्छे से घोल लेंगे। आइसक्रीम हमारी बहुत ही इजी तरीके से बनेगी और बहुत ही कम सामान में ये बन के रेडी हो जाएगी। टेस्ट की तो पूछिए ही नहीं कि ये कितनी टेस्टी बनेगी। और अब हमें इसमें दूध में अपना जो कस्टर्ड पाउडर घोल के रखा था वो डाल देते हैं। गैस का फ्लेम लो ही रखना है, इस बात का ध्यान रखें। और इसके आजू बाजू से मलाई को छुटाते हुए हमें अपने दूध को बॉईल कर लेना है। कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद इसको हमें कम से कम एक घंटे के लिए, सॉरी पाँच मिनट के लिए इसको बॉईल करना है। अच्छी तरीके से इसको बॉईल कर लेंगे। आप देख पा रहे हैं कितना थिक हो गया है ये दूध हमारा जो है वो बॉईल होने लगा है। और इसको अच्छे से और हम दो से तीन मिनट के लिए बॉईल करेंगे। रेसिपी हमारी बहुत ही इजी तरीके से बनेगी। इतनी आसान तरीके से मैंने इसको बनाना बताया है कि कोई घर का बच्चा भी बना के रेडी कर ले। तो गैस का फ्लेम हमने ऑफ़ कर देना है और अब हमें इसको ठंडा कर लेना है। और इसकी जो आजू बाजू की मलाई है इसको भी हम छुटा लेंगे। इसको चलाते हुए ठंडा होने देते हैं और तब तक हम अपने आम को कट कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने दो आम ले लिए हैं, इनको छील के मैंने कट कर लिया है। तो आम मैंने क्या करना है, इनका जो पल्प हमने जो कट करके निकाल लिया है इसको हमें पीस लेना है। तो इसके लिए हमें एक मिक्सी का जार ले लेना है और इसके अंदर आम को हमने कट किया था वो डाल देना है। सारा mango हमें इसमें डाल देना है।
और अब हम जार का ढक्कन बंद करते हैं और इसको एक पेस्ट के जैसा तैयार कर लेंगे, एकदम से क्रीमी सा पीस के तैयार करेंगे। तो ये देखिए कितनी इजी तरीके से हमारा mango जो था वो भी अच्छे से पिस गया है। और अब हम इसमें दो से तीन चम्मच भर के मिल्क पाउडर डाल देंगे। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप इसकी जगह पे मलाई भी ले सकते हैं, जो दूध के ऊपर बनती है ना वो। तो इसको हमने अच्छे से मिक्सी को चलाते हुए मिक्स कर लिया है। कितना क्रीमी सा हमारा जो mango पल्प है वो बनके रेडी हो गया है। इधर हम देख लेते हैं हमारा जो कस्टर्ड था वो भी एकदम से ठंडा हो गया है और काफ़ी थिक भी हो गया है। आप देख पा रहे हैं कितना गाढ़ा हो चुका है ये। तो अब हमें इसको भी अपने आम के साथ इसको पीस लेना है। सारा कस्टर्ड है वो हमें अपने पल्प के साथ पीसना है इसको। और अब हम इसको बंद करके कर देते हैं जार के ढक्कन को और अच्छे से पीस लेते हैं ताकि ये अच्छी तरीके से एकदम से क्रीमी हो जाए और अच्छे से mango के साथ ये मिक्स भी हो जाए। तो ये देखिए कितनी क्रीमी सा हमारी जो आइसक्रीम बैटर बन के रेडी हुआ है। बहुत ही टेस्टी आइसक्रीम बनेगी सच में। अब हम कोई भी एक एयर टाइट कंटेनर का डब्बा ले लेते हैं, कोई भी एयर टाइट। तो ये हमने डब्बा ले लिया है। अब हम इसमें अपना जो आइसक्रीम बैटर बनाया है वो डाल देते हैं। और आइसक्रीम बैटर डालने के बाद इसको हमें डीप फ्रीजर में रख देना है। अब हम इसका ढक्कन बंद कर देंगे, थोड़ा सा टैप करेंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। और डिब्बे का ढक्कन हम बंद कर देते हैं। हमें एयर टाइट डिब्बे का ही इस्तेमाल करना है ताकि इसमें आइस क्रिस्टल ना बने। तो अब हम ओवरनाइट इसको फ्रिज में रख देते हैं। तो ये लीजिए, हमारी आइसक्रीम बनके रेडी हो चुकी है। मैंने पूरे बारह घंटे के लिए इसको फ्रिज में छोड़ा था, अच्छी तरीके से ये सेट हो गई है। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं एक सर्विंग बाउल में। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही क्रीमी सी हमारी आइसक्रीम बनके रेडी हो गई है। हमारे यहाँ पे थोड़ी सी लाइट चली गई थी तो हमारी जो आइसक्रीम है थोड़ी सी मेल्ट हो गई है, थोड़ी सी ढीली हो गई है। आप देख पा रहे हैं, वरना इसके इतने अच्छे क्यूब बनते आइसक्रीम के। बहुत ही टेस्टी हमारी आइसक्रीम बनी है। आप देख पा रहे हैं बहुत ही इजी तरीके से बनेगी और बहुत ही कम सामान से ये बन के रेडी हुई है। मैं आपको चम्मच में लेके बता रही हूँ कि आइसक्रीम हमारी कितनी इजी तरीके से बनी है, ये देखिए। और बहुत ही टेस्टी भी बनी है, ये बड़ों को क्या बच्चों को सभी को बहुत पसंद आएगी। तो ट्राई ज़रूर करिए मेरे तरीके से। रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये टॉप।